उत्तराखंड के कैबिनेट मंत्री सत्पाल महराज ने अपनी विधानसभा चुबट्टा खाल की जनता को करोडों की योजनाओं की सौगाद दी सत्पाल महराज ने 9,27,000 की लागत से सकुई के तहट पाइपलाइन के विस्तारी करण की योजना का शिला न्यास किया इसके साथ साथ 4,30,000,000 से ज़्यादा की लागत से जिवई विरगटा मोटर मार्ग के डामरी करण का लोकारपन किया सिूरी आमकुलाव मोटर मार्ग की 1,20,000,36,000 की लागत से होने वाले रिती चरण का शिलान्यास भी किया इसके अलावा पांच करोड अरतालीस लाग से अधिक की राशी से निर्मेट मेठाना घाट बमासा रसिया महादेव मोटर मार्ग और कोठिला में विधायक निधी से किये गए कारियों का लोकारपन भी किया मेरे पास ऐसा है सड़कें बहुत सी जगए हैं मैं उसका परिक्षन करा करके उसमें हम करवाई करेंगे और मैं एक बार अपने सारे छेतर के लोगों से कहना चाता हूं उत्राखनवासियों से कहना चाता हूं कि जो मुआफ़े की समस्या है उसके लिए भी मैंने आदेश दे कि जो किसानों की जमीन ली गई है उसका भी मुआफ़ा दिया जा है सड़कों के निर्मार के समय अधिग्रहीत की गई लोगों की जमीन के सालों से लंबित मुआफ़े को जल्द भुकतान के भी निर्देश दिये सद्पाल महराज ने अधिकारियों को शासना देश के तहट काम करने और जनता की भावनाओं का भी ध्यान रखने को कहा सद्पाल महराज ने बीरोंखाल में प्रात्मिक स्वास्य केंद्र की विवस्थाओं और परेटन विभागद्वारा निर्माना धीन परेटक आवासक्री का भी निरिक्षन किया जनता को संबोधित करते हुए सद्पाल महराज ने कहा कि उत्तरा खंड में भारतिय जनता पार्टी की सरकार तेजी से विकास कारे करवाने का काम कर रही है महमारी के कारण कुछ परेशानिया हो रही है लेकिन अब हालात सुधर गए हैं सद्पाल महराज के साथ उनके बेटे सुयश राबत, ब्लॉक प्रमुक राजेश खंडारी और सिचाई, लगु सिचाई, पीम जीस्वाई और लोग निर्मान विभाग के अधिकारी भी मवजूद रहे ब्यूरो रिपोर्ट, M.I. News